So hi everyone, hello, so welcome back to my channel. So आप में से बहुत सारे लोग मुझे पहले से जानते होंगे और जो मुझे नहीं जानते हैं, जो मेरे चैनल पे नहीं नए हैं, तो मैं बता दूं कि मेरा नाम Sunaina अत्री है और मैं YouTube पे पहले भी वीडियोस बनाती थी, बट मैं पहले जॉब्स को लेके वीडियोस बनाती थी, बट अभी जो मैं वीडियोस बनाऊँगी वो मैं जॉब को लेके नहीं बनाऊँगी, क्योंकि मैं यूजुअली अपने लाइफ के बारे में हमेशा वीडियोस बनाती हूँ कि मेरे लाइफ में क्या चल रहा है और मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। So basically now I am expecting a child, so I am into my seven months now. तो अभी बेसिकली uh, मैंने अपने seven seven and half months मुझे हो चुका है, तो मैंने अपने बेबी के लिए शॉपिंग करना स्टार्ट कर दिया है। सो बेसिकली अब मेरे जो वीडियोस होंगे वो इन्हीं चीज़ों पे होंगे, क्योंकि what I am thinking is, क्योंकि मेरे uh, जैसी जो विमेन है जो भी uh, या न्यू मदर बनने जा रही हैं, सो I think ये क्वेश्चन uh, ये सारी चीज़ें उनके माइंड में भी होगी कि लाइक हम uh, कौन से ब्रांड से कपड़े ख़रीदें, कहाँ से ख़रीदें, because I will share my experience. तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, I just take one minute and then I will show you कि मैंने कहाँ से क्या क्या अपने बेबी के लिए और क्या क्या चीज़ें मैंने ख़रीदी हैं, क्योंकि six month back I have no idea कि क्या ख़रीदते हैं क्या नहीं ख़रीदते हैं, uh, क्योंकि when I talk to my mother they have their own experience, ठीक है, कि हमने ये किया हमने वो किया, but now time has change. बहुत सारी चीज़ें हैं, मैंने ये सब करने के पीछे बहुत सारा रिसर्च किया है, मैंने बहुत सारे गूगल पे लोगों के एक्सपीरियंस पढ़े हैं, बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हैं और अपनी उन सारी रिसर्च के बेसिस पे मैंने अपनी ये सारी चीज़ें, ये सारी शॉपिंग की है। सो, मैं एक बार आपको एक ओवरव्यू दिखा देती हूँ। सो, ये सारी चीज़ें आज मैं आपको अपने इसमें दिखाने वाली हूँ। सो बेसिकली हमें नहीं समझ में आता है कि हम क्या क्या चीज़ें करें, तो मैंने अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे मैंने सारी चीज़ें एक एक करके ख़रीद ली हैं। अब क्या काम आएगा क्या काम नहीं आएगा वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। So let's start the video. So basically seven months पहले मुझे इनके नाम भी नहीं पता थे कि इनको क्या बोलते हैं क्या नहीं बोलते हैं। सो ये वनजीज एंड रॉम्पर्स होते हैं। सो बेसिकली हम इनको छोटे बच्चों के लिए ख़रीदते हैं। सो ये इस तरीके से इसमें शू भी अटैच होते हैं इस तरीके से, एंड इनका मटेरियल बहुत बहुत सॉफ्ट है और ये यहाँ से भी ओपन होते हैं, क्योंकि बेसिकली मैं आपको दिखा दूँ यहाँ से इस तरीके से इनकी ओपनिंग होती है, क्योंकि बोलते हैं कि जो बेबी का हेड होता है, जो उसको बैकबोन से अटैचमेंट होती है, वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है। सो आपको ऐसा कोई भी कपड़ा नहीं लेना चाहिए जो गले से टाइट हो, जिसके थोड़ी खींचातानी करनी पड़े। I hope आप समझ सकते हो। एंड ये बहुत ईजी टू ओपन है और ये थ्री कलर्स में मेरे पास है, वाइट, ग्रे red, right. तो मैंने ये कलर्स बेसिकली इसलिए लिए हैं, I don't know कि बेबी बॉय होगा या बेबी गर्ल होगी, so gender neutral thing mind में रखते हुए मैंने सारे कपड़े ऐसे खरीदे हैं। एंड मैं आपको साथ के साथ ये भी बताती जाऊंगी कि मैंने कहाँ से लिया है ताकि आपको ईजी हो जाए। ये मैंने मार्क्स एंड स्पेंसर से ये कपड़े लिए हैं, तीनों के तीनों। तो ऐसे मैंने काफ़ी सारी ब्रांड्स रेफ़र की है। नेक्स्ट मैंने ये वाला लिया है क्योंकि मेरी जो ईडीडी डेट है वो है twentieth of April. So I think उस टाइम पे बहुत ज़्यादा गर्मी होने वाली है, तो इसलिए मैंने सारे कपड़े कॉटन के लिए हैं। तो इस ब्रांड का मुझे ये चीज़ अच्छी लगी। इसमें जो नेक क्लोजर है वो ये आपका बैक की तरफ है, तो अगेन नेक एरिया के लिए बहुत सारी जगह यहाँ पे आपको मिलती है। तो ये है ब्रांड, ऐसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, यूएस पोलो एसोसिएशन। सो ये मैंने वहाँ से लिए हैं। सो ये दो कलर्स में है, this is blue and this is red with some strip, again gender neutral. So ये इस तरीके से कुछ है, ये हाफ है यहाँ पे। और ये काफ़ी सारे वीडियोस मैंने देखने के बाद ये पता चला कि डायपर्स चेंज करने के लिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा हैंडी रहती है कि इजीली ओपन हो और इजीली क्लोज हो। नेक्स्ट ये वाला ब्रांड, सो ये मुझे बहुत सारे लोगों ने रिकमेंड किया था, मैंने ऑनलाइन भी रीड किया है। This is called as C A R T E R S, ये वाला कार्टर्स करके। So Carter's is basically celebrity brand. So मैंने कुछ कुछ कपड़े लिए हैं जो कि सेलिब्रिटी ब्रांड्स हैं, जिनको सेलिब्रिटी रिकमेंड करते हैं, थोड़े से प्राइजी होते हैं। सो I think her parents का अपना मानना है कि उनको अपने बच्चों के लिए कैसे कपड़े खरीदने चाहिए। सो, मेरी थिंकिंग ये थी कि मैं Best क्वालिटी के Best कपड़े खरीदूँ, तो इसीलिए मैंने ये सारा कलेक्शन ख़रीदा है। सो, इसमें uh, ये कुछ इस तरीके से थ्री का सेट है। अगेन ये वाला, इसके नीचे एक legging kind of a thing कि जब आप इसको पहना रहे हैं तो उसके बाद आप इसको लेगिंग, एंड थर्ड ये था अगेन रॉम्पर्स। सो ये पूरा यहाँ से ओपन अप होता है। I think you can see कि इसको पहनाना भी कितना ईजी है, and this is super good and that is super soft cotton. Next from the same brand this one Carter's, again इसका मुझे प्रिंट बहुत अच्छा लगा था, ये कार्टर्स का है। एंड अगेन वही थ्री वाला सेट, तो ये यहाँ पे क्लोजर है और एक भी टी शर्ट नहीं थी। सो, काफ़ी लोगों ने बोला कि जब बेबी छोटा होता है फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ तक उसका जो प्लेसेंटा होता है from the stomach, umbilical cord जो हम उसकी कट करते हैं, that is very soft very delicate, तो उससे कपड़े थोड़े ऊपर रहने चाहिए। So keeping all the scientific thing in my mind, तो मैंने uh, एक टी शर्ट लिए। काफ़ी लोग बोलते हैं कि टी शर्ट्स नहीं पहनानी चाहिए ये पहनाना चाहिए, ये पेट में अटकता नहीं है। कुछ लोग बोलते हैं टी शर्ट पहनाओ ऊपर रखेंगे, तो जैसा भी सिचुएशन होगा अकॉर्डिंग टू that हम वही चीज़ पहनाएंगे अगर ये होगा। एंड अगेन गाइज इसका मटेरियल बहुत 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 सॉफ्ट है। If you can buy so definitely go for this brand Carter's. So इसके नीचे अगेन ये छोटी सी लेगिंग है, तो I think you can see in ये डायनासोर प्रिंट में है ये। तो again gender neutral. Last but not the least, तो ये वाला ड्रेस मैंने कार्टर्स से लिया है। ये बाकी सारे ड्रेसेस से थोड़ा सा प्राइजी है। इसकी दो चीज़ें हैं, इसको आप कन्वर्ट करके नाइट ड्रेस बना सकते हो, मतलब ये जो क्लोजर्स है ये सब ओपन अप हो जाते हैं और ओपन अप हो जाने के लिए होने के बाद ये एक गाउन जैसा बन जाता है। तो अगर आप इसको पैंट बनाना चाहते हैं तो ये पैंट बन जाता है, इसको खोल दोगे तो ये और यहाँ से ज्वाइन कर दोगे तो ये एक आ, कैसा बताऊँ, एक मैक्सी ड्रेस की तरह बन जाएगा। So basically it's a night gown. और इसके साथ ये बहुत ही प्यारी छोटी छोटी सॉक्स हैं and again this is a cap, cotton है, again from the same brand. तो ये कार्टर्स। तो मैंने डिसाइड किया है कि जो फर्स्ट डे हम जो ड्रेस यूज़ करेंगे वो हम ये वाला करेंगे। इसकी डिटेलिंग भी बहुत अच्छी है एंड अगर मेरे हस्बैंड ने बोला कि ये बाजू बहुत बड़ी होंगी तो will fold it like this, but again इसका मटेरियल बहुत बहुत सॉफ्ट एंड अच्छा है। If you can take it तो आप डेफिनेटली इस ब्रांड के लिए जा सकते हैं। C A R T E R S Carter's. ये आपको फर्स्ट क्राई पे भी मिलेगा एंड बहुत सारी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं। सो अब <laughs> बेस्ड ऑन my recommendation कि मैंने काफ़ी सारी रिसर्च के बेसिस पे कुछ लोगों ने बोला कि लेगिंग्स भी लेनी चाहिए, सो ये मैंने छोटी छोटी लेगिंग्स ली हैं कुछ। ये है मार्क्स एंड स्पेंसर से, अगेन I don't know कितना काम आएंगी बट काफ़ी लोग बोलते हैं बहुत काम आती हैं। और ये भी I think Marks and Spencer से ही है बेसिकली। नहीं, ये है मेरी सॉरी it's from या मदर केयर बेसिकली। ये मदर केयर से है। मुझे मदर केयर के uh, जब मैं उनके स्टोर पे गई थी, गुड़गांव में है उनका एम्बियंस मॉल में, तो मुझे ज़्यादा कुछ पसंद नहीं आया, बट ये जो लेगिंग है ना ये बहुत अच्छी है। तो गाइज़ एक और चीज़ बताना चाहूँगी, ब्रांड टू ब्रांड साइज़ भी बहुत डिफरेंट होता है। तो कुछ देते हैं New born लिख के, कुछ आपको टाइनी बेबी, तो जो टाइनी बेबी होता है that is extremely small size. So मैं आपको एक और ब्रांड है वो दिखाती हूँ, वो एक्सट्रीमली टाइनी साइज़ बनाते हैं। एंड ये फिर मार्क मार्क्स एंड स्पेंसर। तो ये चार लेगिंग मैंने ली हैं एंड अपार्ट फ्रॉम that मैंने शॉर्ट्स भी ख़रीदे हैं कि उस टाइम पे गर्मी होगी एंड तो शायद ये भी मेरे काम आए। This is again from मार्क्स एंड स्पेंसर और फिर ये मैंने सारे मार्क्स एंड स्पेंसर से लिए हैं। मैंने सब जेंडर न्यूट्रल कलर लिए हैं यहाँ पे। नियॉन हो गया, पिंक हो गया, ठीक है, एंड ब्लू कलर हो गया। तो ये इस तरीके से छोटे छोटे शॉर्ट्स लिए हैं। तो अभी मुझे कोई आइडिया नहीं है क्या चीज़ काम आएगी, तो जो भी सबसे ज़्यादा काम आएगी that will use it. And T shirts मैंने ये हैमलेस, एक और मैंने ब्रांड देखा था हैमलेस, तो उसकी ये छोटी छोटी टी शर्ट ली। अगर आपको बहुत ही छोटा छोटा कलेक्शन चाहिए तो हैमलेस पे आपको बहुत अच्छा टी शर्ट्स का कलेक्शन मिलेगा। अगेन जेंडर न्यूट्रल कलर्स, एक ये कलर है और एक ये वाला कलर है, राइट। सो टी शर्ट्स हो गया। एंड लोग जनरली इसको चीकू पढ़ते हैं, but this is not Cheeku, this is called as Kiku. तो कीकू भी एक छोटे बच्चों के लिए एक ब्रांड है। ये एक्सट्रीमली टाइनी New born का साइज़ बनाते हैं। एंड इनकी अच्छी बात मुझे क्या लगी, ये देखिए इसमें साइड ओपनिंग है प्रॉपर, लाइक आप यहाँ से भी इसको खोल देंगे एंड मैं आपको इस तरीके से दिखाती हूँ, यहाँ से भी आप इसको बहुत अच्छे बटन्स दिए हैं स्किन पे ना लगने के लिए, बहुत अच्छा क्लोजर, आप इसको पूरा इस तरीके से खोल सकते हैं। सो, मतलब इसमें वो प्रॉब्लम ही नहीं है कि आपको सर के ऊपर से डालना है एंड वो सब चीज़ें करनी है। तो इसका फ्रंट ओपनिंग, जैसे हमारा अंग रखा सूट होता है, so I think you can correlate कि अंग रखा सूट कैसे होते हैं। तो again one pink colour and one white colour. So ये सब कपड़े जेंडर न्यूट्रल हैं, यहाँ पे कुछ भी मैंने लड़कों का या लड़कियों का स्पेसिफिकली नहीं लिया है। One last romper like this, and ये इस तरीके से पीछे से ये भी आपका जो मैंने अभी आपको कीकू ब्रांड दिखाई, कीकू के कपड़े भी बहुत बहुत अच्छे हैं, रेड, और ये पूरा पीछे से ओपनिंग इसकी हो जाती है। I think आप देख पा रहे हैं इस तरीके से पूरा हम इसको पीछे से लास्ट तक हम इसको खोल सकते हैं। तो अगेन आपको डालने में पहनाने में कोई भी इशू नहीं आएगा। सो गाइज़ इतना ही मेरा शॉपिंग का था। I think अगर मैंने ये कम लिया है, मुझे बीच में कई बार फील होता है कि ये कम है या बहुत ज़्यादा है, तो अभी तो मैंने सिर्फ इतनी चीज़ें ली हैं कि मेरा काम चल सके। I know hospital भी आपको कपड़े प्रोवाइड कराता है, if you are going through a good hospital they will provide you है ना बेबीज़ न्यू क्लोथ्स। बट मेरा uh, ये मानना था, मतलब ये मैं चाहती थी कि हम जो फर्स्ट क्लॉथ यूज़ करें अपने बेबी के लिए वो हम अपना यूज़ करें, that too good quality and best standards हम उसको यूज़ करें। तो ये सारी मेरी रिसर्च थी। I don't know मुझसे अगर कहीं गलती हुई है या मैंने कुछ चीज़ें गलत खरीदी हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता भी सकते हैं। अगर आपको ऑलरेडी बेबीज़ हैं या आपको एक्सपीरियंस है, you can tell me.
कि मुझे और क्या-क्या ऐड ऑन करना चाहिए, क्या-क्या हेल्पफुल है। तो ये था आज का मेरा क्लॉथ्स का वीडियो। सो नेक्स्ट वीडियो हम बनाएंगे बेबी के लिए प्रोडक्ट्स एंड ये सारी चीज़ें। So see you soon again in the next video. ज़रूर कमेंट करके बताइएगा इस टॉपिक पे मेरा आज ये नया वीडियो है कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। And if this is helpful या आपको कोई क्वेश्चन है, you can always ask me in the comment box. So see you soon in the again next video, and thank you so much for video for watching the video up to here. See you soon. Bye bye.